हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Annapurna and welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही ज़्यादा tasty, yummy and famous chole bhature, वो भी छोटे छोटे टिप्स और ट्रिक्स के साथ, जिससे कि हम बहुत ही आसानी से बहुत ही अच्छे से एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में बना सकते हैं। तो उसके लिए मैंने लिया है काबुली चना। ये है हाफ के जी काबुली चना। इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। वॉश करके पानी डालकर इसे ओवरनाइट सोक करने के लिए रख दे रही हूँ, रात भर के लिए। अब नेक्स्ट डे चने एकदम अच्छे से फूल गए हैं। अब मैं इन्हें डाल रही हूँ प्रेशर कुकर में। डालकर इन्हें हमें एकदम अच्छे से पकाना है। तो अभी मैं इसमें डाल रही हूँ एक तेज़पत्ता और नमक। डालकर सीटी लगाकर थोड़ा सा ऑयल भी डाल रही हूँ ताकि पकते समय पानी बाहर ना निकले। और इसे हमें पाँच से छः विजिल तक या तब तक पकाना है जब तक कि ये पूरी तरीके से पक नहीं जाता है। अब भटूरे के लिए यह है मैदा, सूजी और एक कटोरी दही है, नमक है, शक्कर है और ऑयल है और ये है बेकिंग सोडा। तो सबसे पहले हम लोग भटूरे के लिए आटा तैयार करते हैं। तो मैंने एक मेजरिंग कप लिया है, उससे मैं चार कप मैदा ले रही हूँ। आप कप भी यूज़ कर सकते हो, कटोरी भी यूज़ कर सकते हो, जो आपके पास है उसके अकॉर्डिंग। हमें फोर बाई वन लेना होता है। तो मैंने फोर कप मैदा लिया है। आप लेकर मैं इसे अच्छे से छान रही हूँ ताकि इसमें जो भी डस्ट या आ, कुछ गंदगी हो तो वो निकल जाए। अभी मैंने मैदा छान लिया है। अब सेम उसी कप से मैं एक कप सूजी ले रही हूँ। तो हमारा चार कप मैदा है तो एक कप सूजी है। उसके बाद मैं इसको थोड़ा सा मिक्स करके बीच में हल्का सा होल बनाकर इसमें मैं दही डाल रही हूँ। दही एक कटोरी है। अगर आपको इसे हेल्दी बनाना है तो आप मैदे की जगह गेहूं का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। तो अभी मैंने डाला है दही, ये हल्की खट्टी दही है। उसके बाद मैं इसे थोड़ा सा मिक्स कर रही हूँ। थोड़ा सा मिक्स करके अभी मैं इसमें डाल रही हूँ नमक। नमक मैं यहाँ पे एक टीस्पून यूज़ कर रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। उसके बाद एक टीस्पून शक्कर और ये है बेकिंग पाउडर। मैं बेकिंग सोडा या कुकिंग सोडा नहीं यूज़ कर रही हूँ, baking powder around one four teaspoon है। डालकर अब मैं इसमें डाल रही हूँ ऑयल। ऑयल मैं थ्री टीस्पून यूज़ कर रही हूँ। ऑयल डालने से आटा अच्छे से नरम, सॉफ्ट, मुलायम रहता है। तो आटा डालकर पहले सारी चीज़ों को मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करने के बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका मैं एकदम अच्छे से नरम आटा बना के रेडी कर लूँगी। बट पहले हमें दही और मैदे को और बाकी जो हमने नमक, शक्कर और बेकिंग सोडा डाला उनको अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसको अच्छे से मिक्स करना है। तो यहाँ पे मेरे को एक कप पानी लगा है, तो हो सकता है आपको पानी थोड़ा सा कम या ज़्यादा लग सकता है, बट इस तरीके से हमें एकदम अच्छे से इसका नरम आटा बना लेना है। बनाने के बाद इसके ऊपर मैं थोड़ा सा और ऑयल लगा रही हूँ। ऑयल लगाकर एक गीले कपड़े से ढक कर इसे मैं दो घंटे के लिए ऐसे ही रहने के लिए रख दे रही हूँ ताकि इसमें आटे में अच्छे से खमीर आ जाए। तो अभी मैंने इसे ढक दिया है। ढक के अब मैं इसको रख रही हूँ साइड में। अब ये है छोले बनाने के लिए। अजवाइन है, कुछ सूखे मसाले में बड़ी इलायची, छोटी इलायची, दालचीनी, काली मिर्च, तेज़पत्ता, सूखी लाल मिर्च, हींग और हरी मिर्च। उसके अलावा ये है दो प्याज को मैंने ग्राइंड कर लिया है, दो टमाटर को भी मैंने अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। और सूखे मसालों में ये है मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, अदरक लहसुन का पेस्ट, जीरा, कस्तूरी मेथी, आमचूर पाउडर। और ये है नमक, हम लोग अकॉर्डिंग टू टेस्ट यूज़ करेंगे। और चना मसाला मैं मार्केट का ही यूज़ कर रही हूँ। उसके अलावा ये है ऑयल और थोड़ा सा घी, घी कम्प्लीटली ऑप्शनल है, और हरा धनिया गार्निशिंग के लिए। तो अब हम देखते हैं चने। चने को मैंने अच्छे से पकने दिया और उसके बाद प्रेशर अपने आप ठंडा होने दिया है। तो अब आप देख सकते हैं चना एकदम अच्छे से पक गया है। आप चाहो तो पकाते समय इसमें थोड़ा सा सोडा भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैंने कुछ भी नहीं डाला, डायरेक्ट ऐसे ही पकाया। अभी मैंने एक पैन रखा और उसमें डाला है ऑयल। ऑयल डालकर सारे सूखे मसाले इसमें मैंने डाल दिए। उसके बाद हींग और सूखी लाल मिर्च। सूखे मसालों के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ अजवाइन। अजवाइन डालने से आ, किसी किसी को काबुली चना से गैस बनता है तो डाइजेशन अच्छे से होगा, इसलिए मैंने अजवाइन का यूज़ किया है। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ प्याज, जिसको मैंने बारीक अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। डालकर अभी मैं इनको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ ताकि प्याज थोड़ा सा भुन जाए। उसके बाद मैंने इसमें डाला है एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। डालकर इसको भी मैंने अच्छे से भुन लिया है। भुनने के बाद अभी मैं इसमें डाल रही हूँ टमाटर, जिसको मैंने ग्राइंड कर लिया। मैंने दो बड़े टमाटर का यूज़ किया है। आप प्याज और टमाटर की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद टमाटर को हमें थोड़ा सा भुनना है। जैसे टमाटर थोड़ा सा भुन जाएगा उसके बाद मैंने इसमें डाला है हाफ टी स्पून हल्दी, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, एक टीस्पून जीरा पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर और हाफ टी स्पून कस्तूरी मेथी को मैं इस तरीके से क्रश करके डाल रही हूँ। डालकर अब हमें इन्हें अच्छे से भुनना है। भुनते समय ध्यान दें, अगर सूख गया हो तो थोड़ा सा पानी डालकर भुन लेने, तो ये कढ़ाई में लग जाएगा। अभी मैंने सारे मसाले को एकदम अच्छे से भुन लिया है। साइड से थोड़ा सा तेल भी छूट रहा है। बस इस स्टेज तक हमें भुनना है और भुनते समय इसमें खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। उसके बाद मैंने इसमें डाला है थोड़े से पके हुए चने। चने डालकर पहले थोड़ा सा इसको मैं भून ले रही हूँ। भुनने के बाद मीन्स अच्छे से मिक्स करने के बाद अब ये है पोटैटो मैशर, इससे मैं इनको अच्छे से इस तरीके से मैश कर रही हूँ। मैं इसको इसलिए कर रही हूँ ताकि जो हमारी ग्रेवी है वो थोड़ी सी थिक बने। ऐसे मैश करने से ग्रेवी थिक बनेगी और टेस्ट भी बहुत अच्छा रहेगा। तो आप ग्रेवी थिक करने के लिए आलू भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप चने को इस तरीके से मैश करके भी ग्रेवी को थिक कर सकते हैं। अब मैंने इसको थोड़ा सा और भून लिया है। उसके बाद इसमें मैं बाकी बचे चने पानी के साथ डाल रही हूँ। डालकर इसको मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। चने अभी हल्के गर्म हैं, ठंडे नहीं हुए थे पूरी तरीके से। अब मैंने चने डाले हैं। चने डालकर इसको मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ, पका रही हूँ। उसके बाद मैंने एक तरफ पानी गर्म होने रख दिया है। तो अराउंड यहाँ पे मैंने डेढ़ ग्लास पानी गर्म होने रख दिया है और गर्म पानी का यूज़ किया है। गर्म पानी डालकर इसे मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करने के बाद अभी इसमें हमें नमक डालना है। तो नमक यहाँ पे मैंने एक टीस्पून डाला है। हम चने पकाते समय भी नमक यूज़ किए हैं, तो आप नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अभी मैं सारी चीज़ों को मिक्स करके ढक्कन लगाकर इसे मीडियम हाई फ्लेम पे अराउंड पाँच मिनट तक पकने रख दी हूँ। पाँच मिनट बाद ग्रेवी एकदम अच्छे से पक गई है। पकने के बाद अभी थोड़ा सा मिक्स करके मैं इसमें डालूँगी छोले मसाला। छोले मसाला मैं मार्केट का यूज़ कर रही हूँ। मैंने एक टीस्पून इसमें छोले मसाले डाले हैं। डालकर मैं इसे थोड़ा सा मिक्स कर रही हूँ। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ अराउंड एक टीस्पून आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर मैं खट्टे के लिए डाल रही हूँ। आपको नहीं पसंद है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। डालकर अभी मैं इसे और अच्छे से मिक्स करके इसे ढककर और दो तीन मिनट के लिए मीडियम हाई फ्लेम पर पकने रख दूँगी ताकि सारे मसाले का फ्लेवर इसमें आ जाए। अब दो मिनट बाद मैंने ढक्कन निकाला है, चेक कर रही हूँ सारी चीज़ें अच्छे से पक गई है। अब इसमें हम लगाएंगे तड़का। तड़का लगाने के लिए मैंने एक पैन रखा है, उसमें मैं डाल रही हूँ दो टीस्पून घी। ये तड़का लगाना कम्प्लीटली ऑप्शनल है, बट मैं आपको Restaurant Style में बता रही हूँ इसलिए तड़का लगा रही हूँ। जैसे घी गर्म हो गया, इसमें मैंने हाफ टी स्पून अजवाइन, एक टीस्पून जीरा और बारीक कटी हरी मिर्च डालकर इसको मैं हल्का सा भून रही हूँ। उसके बाद इस तड़के को हम डालेंगे छोले के ऊपर। ये है हमारा Restaurant Style और इसमें बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है, बहुत अच्छा टेस्ट भी रहेगा। अब मैंने डाला है बारीक कटा हरा धनिया। उसके बाद मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। अब हम देखते हैं आटा। आटे के लिए दो घंटे हो गए हैं। दो घंटे बाद आप देख सकते हैं आटे में एकदम अच्छे से खमीर आ गया और आटा अच्छे से फूल भी गया है। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे दो घंटे से ज़्यादा भी रख सकते हैं। तो अब आटा हमारा बनके रेडी है। इसे एक बार हम लोग और अच्छे से गूँथ लेते हैं। गूँथने के बाद इस आटे के हम लोग छोटे-छोटे लोइयाँ बनाएंगे। छोटे मीन्स आपको जिस साइज़ के भटूरे बनाने हैं उसके अकॉर्डिंग आप इसके लोइयाँ बना लेना, बॉल्स बना लेना। तो बॉल्स बनाते समय हमें आटे को इस तरीके से बनाना है। आटे को अंदर की तरफ दबाते हुए इस तरीके से हमें गोला बनाना है। गोले में बिल्कुल भी क्रैक नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने एक आटे का बॉल बना लिया। मैं आपको एक और आटे का बॉल बना के दिखा रही हूँ। आप देख सकते हैं आटे को हमें इस तरीके से अंदर की ओर ऐसे दबाना है। इस तरीके से आटे का हम लोग बॉल बनाएंगे तो हमारा जो भटूरा है बहुत अच्छे से बनेगा। अब इस तरीके से बॉल बनाकर इसे हम लोग प्लेट में रख रहे हैं। ऐसे मैंने सारे बॉल्स बना लिए। उसके बाद मैं इसके ऊपर हल्का सा घी लगा रही हूँ। घी लगाने के बाद इसे हमें फिर से गीले कपड़े से ढक के ही रखना है, अदरवाइज़ इसमें ड्राइनेस आ जाएगा। अब ढक कर मैं इसको साइड में रख रही हूँ। अब हम लोग एक एक बॉल लेकर इसके भटूरे बनाएंगे। आप इस तरीके से ऑयल रख के आप आधे घंटे के लिए रखोगे तो और अच्छी बात है, बट यहाँ पे मेरे पास टाइम नहीं है इसलिए मैं तुरंत बना रही हूँ। अभी मैंने एक बॉल लिया है। बॉल लेकर इस तरीके से हमें हाथ से इसे पहले ऐसे फैलाना है। हाथ से ऐसे फैलाने के बाद थोड़ा सा हम लोग घी या ऑयल जो भी आपको लगाना है वो लगाकर हाथ से स्प्रेड करके इसे हम लोग बेलन से बेलेंगे। तो अगर हम लोग इस तरीके से बनाएंगे तो हमारा भटूरा बहुत अच्छे से बनेगा। तो अभी मैं आपको एक भटूरा बना के दिखा रही हूँ। पहले हम लोग इस तरीके से हाथ से इसे अच्छे से फैला रहे हैं। आ, मैदे में थोड़ा सा आ, वो खिंचाव जैसा होता है, इसलिए इस तरीके से हाथ से अगर पहले हम लोग फैला लेते हैं तो भटूरा बेलने में आसानी होती है। अगर हम लोग डायरेक्ट गोले से बेलेंगे तो उतना परफेक्ट शेप नहीं आएगा। तो अब आप देख सकते हैं भटूरा हमारा एकदम अच्छे से बेल के तैयार है। तो आपको जिस साइज़ में आपको भटूरा बनाना है उस साइज़ में आप इसे बना सकते हैं। तो अभी मैंने भटूरा अच्छे से बेल लिया है और दूसरी तरफ मैंने तेल भी गर्म होने रख दिया है ताकि हम लोग भटूरे को फ्राई कर सकें। तो अब तेल एकदम अच्छे से गर्म हो गया है। अब मैं भटूरे को डायरेक्ट ऑयल में डाल रही हूँ और हमें ध्यान देना है कि ऑयल एकदम अच्छे से गर्म होना चाहिए। अगर ऑयल गर्म नहीं है तो भटूरा अच्छे से नहीं फूलेगा। तो आप देख सकते हैं मैंने जैसे ही भटूरे को ऑयल में डाला है वो ऑटोमेटिक फूलने लगा है। बट हमें इस तरीके से थोड़ा प्रेस करते हुए तेल को अगर हम लोग भटूरे के ऊपर डालेंगे तो भटूरा और अच्छे से फूलेगा इस तरीके से। तो अभी मैंने इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा तेल इसमें डाला है और गैस का फ्लेम अभी हाई है। अब इसे मैं दूसरी तरफ से भी इस तरीके से हल्का दबा रही हूँ ताकि ये और अच्छे से फूल जाए। अब हमारा भटूरा अच्छे से बन के रेडी है। जैसे ये थोड़ा सा फूल जाएगा फिर हम लोग गैस का फ्लेम मीडियम करके इसे सुनहरा होते तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अभी मैंने इसे पलटा है। अब ऊपर नीचे इसे पलटते हुए हम लोग अच्छे से फ्राई करेंगे। बस हमें ये ध्यान रखना है कि जब हम लोग भटूरा डालेंगे तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए, उसके बाद ही हमें भटूरा डालना है। अगर तेल गर्म नहीं रहेगा तो हमारा जो भटूरा है वो अच्छे से नहीं फूलेगा। अब मैं इसे निकाल रही हूँ प्लेट में क्योंकि ये फ्राई होके रेडी है। अब इसी तरीके से हम लोग सारे भटूरे को फ्राई करके तल लेंगे। अब हमारे सारे भटूरे बनके रेडी हैं और हमारे छोले भी बनके रेडी हैं। अब आप भी ये टेस्टी यम्मी छोले भटूरे ज़रूर बनाइए और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, share और subscribe भी ज़रूर करें। Thank you.